Rewari के सेक्टर 18 में चल रही पंडित प्रदीप मिश्रा की शिव महापुराण कथा के बीच एक के बाद एक महिलाओं की सोने की चैन टूट रही है। तीस हजार से ज्यादा भी भीड़ में एक्टिव स्नेचिंग गिरोह के पांच और महिलाओं के गले की चैन उड़ा डाली। इस बीच चैन तोड़कर भाग रही महिला चोर को रंगे हाथों पकड़ा गया। मॉडल टाउन थाना पुलिस ने आरोपी महिला के खिलाफ केस दर्ज कर पूछताछ शुरू कर दी है। दो दिन के अंदर 16 महिलाओं की सोने की चैन टूट चुकी है। इससे यहां सुरक्षा व्यवस्था पर भी सवाल या निशान लग रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार Rewari शहर की सन सिटी में रहने वाली महिला ननगोबाई ने बताया कि वह सेक्टर 18 में चल रही कथा सुनने के बाद देर शाम वह पंडाल से बाहर निकल रही थी, तभी भीड़ ज्यादा होने के कारण किसी ने उसके गले पर झपट्टा मारा और उसकी 20 ग्राम सोने की चैन तोड़ ली। इस दौरान कंपनी बाग निवासी मंजुलता और कुसुमलता, अंसल टाउन निवासी सा-, सावित्री भी सोने की चैन टूट गई। एक साथ चार महिलाओं की चैन टूटने के बाद इसकी सूचना तुरंत पुलिस को दी गई। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस अभी जांच ही कर रही थी कि शहर से सटे गांव जाटूवास, अ, जाटूसवास निवासी सुनीता के पीछे से गले पर झपट्टा मारकर एक महिला की सोने की चैन तोड़ ली। सुनीता ने शोर मचाया तो अन्य महिलाओं ने भागकर आरोपी महिला को मौके पर ही दबोच लिया। पकड़ी गई महिला का नाम सुमनी बताया गया है। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने तुरंत आरोपी महिला को हिरासत में ले लिया। उससे सोने की चैन भी बरामद कर ली गई है। आरोपी महिला के खिलाफ स्नैचिंग का केस दर्ज कर लिया गया है। दरअसल कथा के पंडाल में ही एक गिरोह एक्टिव है। एंट्री या फिर कथा समाप्त होने के बाद निकलने वाली भीड़ के बीच ये गिरोह एक के बाद एक महिलाओं को शिकार बना रहा है। पिछले दो दिन में करीब 16 महिलाओं के गले की चैन तोड़ ली गई है। एक महिला के गले से सोने का मंगलसूत्र भी चोरी हो चुका है।